जय हिंद दोस्तों, मैं राकेश आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का बहुत ही बड़ा अपडेट आ रहा है Railway GROUP D EXAM को लेकर के कि RRC GROUP D का Exam date घोषित हो गया है और विभागीय नोटिस भी जारी कर दिया गया है। तो आज इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि Railway GROUP D का एग्ज़ाम कब होगा, अब students को क्या करना चाहिए, कितना दिन शेष बचे हैं और किस तरह से प्रिपरेशन किया जाए कि इस बार नौकरी हमार, यानी कि इस बार रेलवे को पार किया जा सके, यानी कि रेलवे के एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया जा सके, किस तरह से क्या स्ट्रैटेजी अपनाई जाए कि आराम से रेलवे आपका क्वालिफाई हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पे न्यू विजिट कर रहे हैं, कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको जो इम्पोर्टेंट वीडियोज़ होता है वो आपसे मिस ना हो और आपको जो गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन है या लेटेस्ट अपडेट है वो आपसे मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमने कहा कि Railway GROUP D का एग्ज़ाम का डेट घोषित कर दिया गया है या एक अनुमानित डेट जारी कर दिया गया है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आज का यह पेपर कटिंग जो हिंदुस्तान पेपर का है। आप देख रहे होंगे कि ग्रुप डी की परीक्षा 15 सितंबर के बाद। मैं इस पूरा न्यूज़ को आपको पढ़ के सुनाऊंगा कि क्या एग्जैक्टली इसमें लिखा हुआ है और क्या क्या आरआरबी जो है क्या तैयारियां कर रही है आपके एग्ज़ाम के लिए। तो देखिए, ये पटना का न्यूज़ है कि Railway GROUP D की परीक्षा 15 सितंबर के बाद होगी, यानी Railway GROUP D का जो एग्ज़ाम है वो 15 सितंबर के बाद होगी। इसके लिए जल्द ही आरआरबी की ओर से सूचना उपलब्ध कराई जाएगी। बहुत जल्द आरआरबी इसका भी ऑफिशियली नोटिस आपको जारी कर देगा। अब आरआरबी ने ग्रुप डी में आवेदन करने वाले परीक्षार्थियों का स्टेटस वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिया है, यानी कि जितने भी बच्चे आरआरबी के फॉर्म्स भरे हैं उसका जो स्टेटस है, फॉर्म एक्सेप्टेड है कि नहीं, कि क्या उसका एक्सेप्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, ये चीज़ें स्टेटस जो है वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई हैं। परीक्षार्थियों का फॉर्म किन कारणों से निरस्त किया गया है ये भी आपको सूचना भी दे दी गई है। इसकी भी सूचना दिया गया है कि कुछ students के जो है फॉर्म कैंसिल भी किए गए हैं, उसकी भी सूचना आपको उसका भी लिस्ट जारी कर दिया गया है। परीक्षार्थी और आरआरबी की वेबसाइट पर जाकर आवेदन निरस्त होने का कारण जान सकते हैं। इसके लिए 31 जुलाई तक का समय दिया गया है। ग्रुप डी में एक लाख पाँच हज़ार से अधिक पदों के लिए, यानी कि ग्रुप डी में बहुत ज़्यादा पद है, एक लाख पाँच हज़ार से अधिक पद के लिए आवेदन किया गया है। इसमें देश भर से एक करोड़ बीस लाख के आसपास परीक्षार्थियों ने आवेदन किया है, यानी टोटल सीट एक लाख पाँच हज़ार से अधिक है और इसके लिए बीस एक करोड़ बीस लाख बच्चों ने आवेदन किया है। यह परीक्षा एक माह तक चलेगी, यानी कि इतना स्टूडेंट्स होने के कारण कि ये जो एग्ज़ाम है ये आपको करीब एक महीना चलेगी। इसीलिए इसमें परीक्षार्थियों की संख्या को देखते हुए एक दिन में दो से तीन चरणों में परीक्षा होगी, यानी कि आपका एक दिन में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, यानी तीन शिफ्टों में एग्ज़ाम रेलवे लेती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रेलवे का एग्ज़ाम टीसीएस के द्वारा कराया जाता है और टीसीएस जो है दो से तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम को लेता है। तो ये था आज के, ये था कि एग्ज़ाम कब होगा, यानी आप लोग तैयार हो जाइए, आप लोगों का एग्ज़ाम पंद्रह सितंबर के बाद डेफिनेटली स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए आज के वीडियो में हम इतना रखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।